हेलो बच्चो जैसा कि मैंने आप लोगो लास्ट वीडियो में electronic configuration लिखना सिखाया once लेके 30 तक के element का और मैंने बोला था कि जब आप once लेके 30 तक के element को समझोगे with the help of electronic configuration तो आप उसके help से ये पहचान पाओगे कि वो element कौन से block में belong करता है, कौन से group में है, कौन से period में है और group से आपको ये समझ में आएगे कि उससे मिलते जुलते property वाले और कौन से element हो सकते तो ये सारी बाते आपको समझ में आएगी जब आप electronic configuration लिखना जानते रहोगे और वो आप already सीख चुके हो तो आज हम लोग लोग सीखेंगे कि कैसे with the help of electronic configuration आप किसी भी element के block उसके period उसके group ये सारा कैसे determine कर सकते हो ये आज के वीडियो में हम लोग सीखने वाले तो चलिए स्टार्ट करते बिना लेट किये लिगो सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि पूरा जो हमारा modern periodic table वो उसमें कितने ब्लॉक होते हैं यह बहुत ही आसान है समझना जैसे अपने atomic structure अगर पढ़ा है तो आपने यह पढ़ा होगा कि जैसे जो cell होता है उसको हम लोग 1 2 3 4 इस तरी के से principal quantum number से represent करते हैं और देखो जो हमारा periodic table है उसको एक्चली हम लोग बोर्स में periodic table भी बोलते हैं और इसका reason यह है कि कहीं हमारा modern periodic table boards के सिदान पर क्या होता है आधारित होता है तो उसके according क्या आता है कि उन्हों आता है सबसे और सबसे चार तरीके के होते हैं कौन-कौन से होते हैं तो वह होते हैं स पी और यह चार सबसे होते हैं अभी आपने एक चीज़ पढ़ा होगा कि यह जो सबसेल है इसमें एक और बाइटल होता है और बाइटल इसके पास क्या होता है? इसके पास 5 box होता है, तो 5 orbital है, मैं इसको इस तरीके से represent कर देता हूँ, 1, 2, 3, 4, 5, उसी तरीके से जो f होता है, उसके पास क्या होता है? 7 होता है, इसके पास कितना था 1, इसके पास कितना था orbital 3, इसके पास 5, और f के पास उसी तरीके से आप बना सकत चाहीम्स क्यों कितना होगा seven और यह जो एक और बाईटल है इसमें जो होता है maximum दो इलेक्ट्राउन रह सकते हैं तो इसको इस तरीके से अगर मैं represent करूं यह डो इलेक्ट्राउन तो आपको सिंप्ली इस तरीके से याद रखना है कि एक और बाईटल जो है उसमें maximum 2 electron रह सकते हैं जैसे मालों चोटा सा एक घर है उसमें क्या होता है husband wife इस तरीके से रहते हैं तो दो member रह सकते हैं तो अगर किसी के पास एक घर है तो वहाँ पर maximum 2 लोग रह सकते हैं तो हम लोग देख रहे हैं S वाले के पास एक घर है मतलब इसमें maximum कितने एलेक्राउं रह सकते है टू एलेक्राउन maximum रह सकते है तो यहाँ पर कितने maximum रह सकते है तो यहाँ पर कितने ये 5, 2 जा क्या होगा है 10 और F वाले के पास 7 और बाइटल है तो यहाँ पर क्या होगा 14 यह चीज मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको ब्लॉक के साथ ये भी समझ में आए कि किसी ब्लॉक में जो है कितने ग्रूप्स होते है तो अभी मैं आपको आपने क्या बता हूँ जैसे मालों यह हमारा एक modern periodic table है इसमें इसको चार ब्लॉक कॉन-कॉन से होते हो सब्सक्राइब यह जो आप देख रहे हो इसको हम लोग बोलते है एस ब्लॉक यह होता है इस साइड में रता और यह जो extreme right में है यह सारा यह होता है पी ब्लॉक यह हो गया पी ब्ल जो होता है इसको हम लोग बोलते है एक लोग क्यों रखा गया इसको मैं थोड़ी दिर बाद आपको explain कर रहा हूं तो आपको एक बाद समझ में आ गया पूरा मेरे टेबल में कितने ब्लॉक है फोर ब्लॉक है एस पी डी और एफ और और देखो जैसा कि मैंने यहां पर आप बाद करें तो देखो पी में कितना मिला था हम लोग को maximum six electron रह सकता था इसलिए पी वाले में आप देखोगे six group होगा one two three four five और six डी वाले में क्या देखा था हम लोगोंने डी वाले में maximum 10 electron रह सकते तो आप देखोगे डी वाले में यह जो है यहां से लेके यहां तक 10 group 14 था तो इसको छोड़के इधर से अगर आप count करोगे यह सारा तो यहां पर आपको देखो यह 14 group मिलेंगे one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen और 14 ठीक है तो इस तरीके से आपको idea लग गया कि block कितने हैं उसमें कितने group हो सकते हैं आपको समझ में आ गया चलो अभी थोड़ा सा हम लोग पता होना पड़ेगा कि कितना period है या फिर कितना group है तो पूरे modern periodic table में जो है वहाँ पर आप देखो कि total seven period आपको मिलेंगे और group का जो number है वो क्या है 80 यह जो period होता है यह क्या होता है यह horizontal line जो होते है इसी को हम लोग क्या बोलते है period बोलते हैं और यह जो vertical line अभी मैंने आ आपको दिखाया वो क्या तक group था इसको भी देखो फिर से एक बर blank periodic table में जैसे आप देख रहे हो यह जो seven line यह one two three four five six seven यह जो line horizontal line आप देख रहे हो यह सारा क्या है यह सारा है period इसको हम लोग देखो यह period नहीं होता है यह क्या होता है इसके बारे में मैं थोड़ा बात मे चलो कि यह period नहीं होता है horizontal line तो यह भी दिख रहा होगा आपको यह period नहीं है period यह seven है और अगर हम लोग group का बात करेंगे तो यह vertical वाले जो होते है one two three four five यह सारा जो vertical lines आप देख लो इसको हम लोग क्या बोलते है इसको हम लोग बोलते है group तो I think आपको यह बात समझ में आ आगया होगा logical चली अभी और आगे group और decide करने के पहले एक छोटा सा information और आपको बता देता हूं ताकि आगे जो भी आप सीखोंगे आपको smoothly समझ में आ जाए तो जैसे हम लोग को थोड़ा था आपको वैलेंस सेल वैलेंस इलेक्ट्रॉन एनेट सेल एन माइनस वन सेल यह स बोला जाता है अभी इसको कैसे पता करोगे अपने electronic configuration अगर आपने लिख लिया है तो इसमें valence cell कौन सा होगा तो बहुत ही आसान है आप देखना कि electronic configuration में maximum कौन सा नंबर आपने लिखा है वही क्या होगा उसका valence cell जैसे मालों यहाँ पर हमने electronic configuration आप देख रहे हैं इसमें valence cell में कितने electron है तो यह 3 वाला जो लिखा है उसमें कितने electron है वान electron है तो यहाँ पर valence electron कितने होगे वान सबसे बाहर वाला तो अगर वाला एंट सेल उसके पहले वाला क्या होगा जैसे इस केस में अगर थ्री मेरा वैलेंस सेल है तो एन माइनस वन क्या होगा तू वाला होगा तो इस तरीके से आपको थोड़ा सा समझने है जैसे मालनों ये इस का एलेक्ट्रोन अगर मैं आपसे पुछू कि सका वैलेंस सेल बताओ तो आप देखोगे इसमें मैक्सिमम नंबर क्या लिखा हुआ है तो ये फौर्ट क्या है इसका वैलेंस सेल गव्लिंस सेल है अभी इस वैलेंस cell में electron कितने हैं वो क्या होंगे valence electron बताएंगे तो यह फूर जो है इसमें कितना लिखा हुआ है तो यह ही क्या होगा इसका valence electron हो ठीक है लेकिन यहांपने कोई छोटा सा confusion होता है बच्चों को उसके लिए मैंने और एक एक्जामपल यह है क्लोरीन वाला जैसे क्लोरीन का electronic configuration और यह आप लिखा हुआ है अभी आप देखो कि इसमें जो valence cell है वो कौन सा है तो देखो कि maximum number क्या लिखा है अपने तो maximum number 3 लिखा हुआ है तो इसका मतलब इसका जो valence cell है वो कौन सा है वो third है अभी इसका यह 3 से जितना भी लिखा हुआ है सारा क्या होगा वो valence cell के अंडर नहीं आता है उस cell में कहें 2 sub cell है S और P लेकिन पूरे cell में electron कितने है उन दोनों को plus करना पड़ेगा मतलब अगर मैं आप से पूछू कि valence electron कितना है तो आप देखो को पूरे 3 में कितना लिखा हुआ है यहां पर 2 लिखा हुआ है और यहां पर 5 लिखा हुआ है तो 2 प्लस 5 इतना हो जाएगा यह हो जाएगा 7 इसका मतलब इसमें valence electron कितने होंगे 7 होगे तो आई तिंग आपको यह valence electron का concept समझ में आ गया valence cell क्या होता है वो समझ में आ गया आप लोगो और आप nth cell और n-1 cell आप समझ गया और उसके पहले वाला जो होगा उसको क्या बोलेंगे n-1 cell बोलेंगे चलो आगे बढ़ते हैं तो अभी हम लोग determine करना सिखते हैं block कि कैसे किसी element के block को हम लोग determine कर सकते with the help of electronic configuration बहुत ही आसान है block determine करना आप simply देखोगे कि last का जो electron है वो कौन से सबसेल में गया अगर वो S में गया तो S block का P में गया तो P block का D में गया तो D block तो यहां पर आप क्या देखो जैसे यहां पर आप देखो यह sodium हम लोग क्या देख रहे कि इसका जो लाष्ट वाला electron है लाष्ट वाला electron यह कि वैलेंस सेल करने लाष्ट में जो electron आपने लिखा एक्चुली यह जो लिखा S block का element है उसे तरीके से अगर मालू मैं magnesium का बात करूंगा तो इसका भी जो लाष्ट electron देख रहे हो कहां पे गया S में गया तो यह भी क्या होगा S block का ही element होगा अभी जैसे यह अल्मूनियम है इसका electronic configuration लिखा हुआ है अभी आप देखो इसका जो लाष्ट electron है वो कहां पे गया तो आप देखे लो यह P में लिखा हुआ है इसका मतलब क्या है यह P block का element है इसके बाद जैसे chlorine वाला भी Atomic number क्या है 21 है इसका electronic configuration यह अगर यह पूचा जाए कौन से block का है तो आप देखो कि लाष्ट वाला electron कौन सा है वन कहां पे गया है इसका मतलब यह D block है यह मत समझना है वैलेंस सेल नहीं देखना है लाष्ट वाला electron क्योंकि इसका जो वैलेंस सेल होगा वो तो फोर्थ है त लोग देखो जैसे यहां पे sodium magnesium क्याता है एस block का element था देखो यह रहा sodium मैंने बताया था न है यह क्या होता है यह s block है इधर वाला यह जो पूरा है यह यह पी ब्लॉक है यह वाला पूरा क्या है यह D block है ठीक है तो sodium ने कहां पे आ रहा है एस block मैंगनेशियम लिखा था कहा प्राइब यह तरीके से सिंप्ली आप यह लास्ट वाला इलेक्ट्रॉन कहां पर जा रहा है आप डिसाइड कर सकते हैं उसका ब्लॉक नंबर और जब तक आप ब्लॉक नहीं सीह विए इसलिए मैंने पहले ब्लॉक आपको बता देखते हैं कि हम लोग electronic configuration के health से हम लोग यह period कैसे बताते कि कौन सा element कौन से period में बिलॉंग करते हैं तो यह बहुत ही आसान है आपको simply क्या देखना है उसका valence cell आपको समझने आ जाएगा तो मतलब आपको simply देखना है कि इसमें जो valence cell है वो कौन सा है वही रिप्रिजेंट करते है उसके period को ठीक है तो और valence cell कैसे प्रिजेंट करते हैं जो maximum number लिखा होता है तो आप देखोगे यहां पर maximum number क्या लिखा हुआ है तू इसका मतलब यह जो है वो second period में बिलॉंग करते है तो इसमालों यह sodium का अगर हम लोग बात करेंगे तो यहां पर maximum number क्या दिखा है त्री इसका मतलब यह क्या है यह थर्ड period का element है जैसे यहां पर scandium देख रहे हैं इसका जो maximum number क्या लिखा हुआ है फूर लास्ट इलेक्ट्रॉन नहीं चेक करना है maximum number मतलब वैलन सेल का है फूर इसका मतलब यह देखोगे यह fourth period का element है और यह last वाला chlorine जो है इसमें maximum क्या दिख रहा है त्री दिख रहा है मतलब यह क्या होगा यह third period का element है तो आपको समझ में आ गया period decide करना बहुत ही आसान है सिंप्लिए आपको देखना है कि उसमें उसका जो वैलन सेल कौन सा है मतलब उसमें electronic consideration में आसान बासा में मैं बोलूँगा तो यहीं बोलूँगा कि maximum number क्या रिता हुए चलो यह चेक कर लेते एक पर पेरियोडिक टेबल में oxygen जैसे यहां पर देख रहा हुए oxygen यहां पर है कौन से वाले period में oxygen देखो यह oxygen कहां पर second period में यहां पर second period में उसके बाद हमने क्या देखा था हमने देखा था sodium थर्ड पीरियड देखो यह sodium है यह कहां पर आ रहा है थर्ड पीरियड उसके बाद हमने क्या देखा था हमने देखा था यह scandium scandium कहां पर मिला था आपको fourth period देखो यह राख क्लोरीन कौन से वाले period में है first second third यह था यह रहा है तो इस तरीके से हम लोग period आराम से determine कर सकते तो चलिए अभी हम लोग समझते सबसे important part जो की group decide करना होता है क्योंकि block और period निकालना बहुत ही आसान होता है अभी हम लोग यह जो group decide करेंगे वो क्या होगा simply spdf इसके according करेंगे जैसे मानलों अगर कोई element अगर s block का है कैसे पता करोगे s block आपको समझ में आई रहे last electron देखना कहां पर जाना चाहिए s में अगर कोई element s block का है तो simply आप देखोगे जो group number होगा group number equal to simply होगा number of electron in balance है number of electron in balance है और इसमें देखोगे s block वाले का वैलेंसल में या तो one होता है नहीं तो two होता है क्योंकि first और second यही s block होता है तो जैसे मानलों इसका मुझे sodium का अगर मुझे पता करना होगा electronic configuration लिखा हुआ है आपको कैसे आपने देखा कि यह इसका last electron s में है मतलब यह s block है अभी simply देखोगे कि इसमें कितना electron है one इसका मतलब इसका group number क्या होगा कि इसका group number हो जाएगा इसका मतलब यह क्या हो जाएगा जाएगा जैसे मानलों इसमें maximum number हमने क्या दिख लिया 3 मतलब इसका period 3 होगा यह वाला भी क्या इसका maximum number क्या लिखा हुआ है यहां पर इसका भी क्या होगा दोनों third period के हैं लेकिन यह first group का है और यह second group का है इसको मैं आपको period में एक बार दिखा देता हूँ कि sodium and magnesium यह sodium है यह कहां पर है यह third period में है और ग्रूप नंबर क्या है और यह जो magnesium था third period में ही लेकिन ग्रूप नंबर क्या था इसका तू था इस तरीके से हम लोग s block वाले का group आराम से decide कर सकते सिंप्ली देखोंगी group number required to क्या होता है number of electron imbalance है चलिए अभी हम लोग समझते p block वाले का group कैसे decide करोगे बहुत ही आसान है आपको क्या देखना है p block वाले element सबसे पहले तो p block कैसे पहचान होगे आप देखना last electron कहां पर जाना चाहिए p sub cell में जाना चाहिए मतलब p block का है जैसे यहां पर जितना भी example आप देख रहे हो यहां पर last वाले electron सब में कहां पर p में है मतलब यह सारा क्या है p block का element है अब अगर यह p block का है तो यह कौन से ग्रूप में belong करता है तो उसके लिए हम लोग simply क्या देखते एक formula आपको याद रखना है group number equal to क्या होता है 10 plus number of electron in balance cell मैंने बहुत अच्छे तरीके से आपको शुरू में बता है तो अभी आपको उसमें दिक्कत नहीं आना चाहिए जैसे मालो मुझे इस chlorine का group number decide करना है तो हम लोग क्या देखेंगे सबसे पहले मैंने decide कर लिया कि यह पी ब्लॉक का है यह आपको समझ में आ गया अभी इसके लिए इसका गुरूप नंबर क्या होगा 10 प्लस नंबर ऑफ इलेक्रों इन बैलें से बैलें से जहां से कॉन सा होता है जो maximum number लिखा हुआ है यहां पे maximum नंबर आपको क्या है 3 तो इसका वैलन से ठवाडरैय अभी 3 से जितना भी होगा यह पूरा इसका वैलन से हो यहां कितने इलेक्रों है और यहां पर क्या है यह कितना हो जाएगा इसका मतलब यह ग्रूप नंबर क्या होगा बहुत लोग इसको ट्वैल प्लस लास्ट वाला भी लेके करते लिए इसमें बहुत बच्चों को हो यह 10 प्लस इसका वैलें सेल कौन से वैलें सेल आप देखरों यह लिए मैक्सिमम नंबशी लिखाया है मतलब ठीका बहुत सेल है और इसमें लेक्ट्रॉन कितने है तो हम प्लस थ्री फाइफ लेक्ट्रॉन है तो यहां पर इसक्टीन्द का एलमेंट होगा अभी जैसे उग लिखेंगे कि इसका जो वैलेंस सेल है उसमें कितने एलेक्ट्र होगे तो वैलेंस सेल कौन सा हूँ यह 4 मैक्सिमम नमबर आपने क्या लिखा है 4 मतलब यह 4 वाला इसका क्या है वैलेंस सेल है अभी यहां पे चलो इसको मैं आपको पॉर्यूड़िक टेवल नहीं दिखा देता हूं क्लोरीन फसफोरस और गैलियम जो था यह आपको यह ग्यालियम यह वह चलो है और गैलियम जो था यह आपको यह तरीके से यहां पर हमने वही सब लिखा तो इस तरीके से हम लोग आराम से डिसाइड कर सकते किसका पी ब्लॉक वाले का अभी इसका पीरियंट भी फटा फटा आप लोग बताई दो एक बार प्रैक्टिस कर लेते हैं है सोग क्लोरिन का क्या होगा मैक्सिमम नंबर 3 है मतलब क्या होगा है इहाँ पर कि व्लॉक का आराम से समझ में आगए कैसे करेंगे आप दिखो के लाष्टी यहां पर दिखाए करेंगे बहुतं ही आराम से समझो आप लोग इसका जो फॉर्मूला होता है वो यह होता है कि number of electron in n-1d cell plus number of electron in n-th cell n-th cell का मतलब क्या हो गया valence cell इसलिए मैंने सुरू में ही आपको n-n-th cell और n-1 cell और अल्रेडी बता है चलो फिर से समझ लेके तो जैसे सबसे पहले इस scandium जो है हम लोग देखेंगे इसका जो valence cell है वो कौन सा है वैलेंस cell कैसे पता चलेगा maximum number क्या लिखा हूँ है 4 तो मतलब इसका valence cell क्या आता यह 4 है अभी इस 4 वाले में कितने electron दिख रहे है आपको 2 तो आपको इसको लेना है प्लस अगर valence cell या फिर n-th cell अगर 4 है तो इसमें से 1-3 चरहेंगे तो क्या आएगा 3 तो आभी third वाला पर तो सारा electron नहीं लेना है उसका अभी लिखा हुआ है N-1 का क्या लेना है only D वालेना है जैसे यहां पर यह 3 है तर्ड है तो इसका सारा electron मत लेना क्या करों गी इसका डी वाला जोगा वो इसके लेक्रान को यहाँ पर वन ट्लस कर लेंगी रहे गाले त्टे समझ में जैसिे वह 보ंन क्यों दिखना है इसक आपको इसमें किसी में दिक्कत नहीं ढ़ुएगा इसका मंजे इसका यह एक्सेप्सनल वाला इलेक्रोनिक न्पिग्रेशन लिखा है नॉर्मल एक्सेप्सनल पुछ भी लिखो जो अभी तरीका में बता रहा हूं इससे आपको उसमें किसी में दिक्कत नहीं आएगा तो अब देखो इसका मुझे ग्रूप डिसाइड करना है सबसे पहले म है निए यहां पर ले लेंगे तो यह कितने आजाएंगे सिक्स मतलब यह किया है यह व्लूप करथे चलो थो पर जैड़ें और इस केंग्रोड यह चणालन आपको यहंद्यव करने है चलिए समझते अभी एक ब्लॉक का जो ग्रूप या पिरियंट डिसाइड करना है इसको आप तभी समझ पाओगे जब आप यह समझोगे कि एक्शली एक ब्लॉक कैसे आया कहां पर उसका पोजिशन है पेरियोडिक टेबल में तो पहले में वह आपको दिखा दे रहा हूँ देखो एक्शली हुआ क्या जब एलिमेंट का डिस्कवरी हो रहा था तो यहां पर यह थोर्ड ग्रूप में जैसे यह 57 नंबर जो एक्टॉमिक नंबर होता है वह लेंथनम का होता है तो लेंथनम के बाद इसी से मिलता जुलता हुआ 14th एलिमेंट डिस्कवरी होगा तो अ इसको हम लोग सेम ग्रूप में रखते हैं तो अभी मान लो अगर यहां पर 57 लेंथनम के नीचे अगर मैं 14th एलिमेंट रख देता तो यह परियोडिक टेबल क्या होता बहुत ही बड़ा हो जाता इसका अंडियो एक्सपैंसन हो जाता तो इसी एक्सपैंसन को बचने के लि बीउय है यह जो ब्लॉक होता है इसको हम लोग क्याह बोलते है मैंने शरू में ही बताये लोग ब्लॉक तो f ब्लॉक का अगर आपको ग्रूप नंबर बोलेगा तो एंवेस फिक्ष होता है वह कोई टेंसर नहीं इसका पीरिएड वाले के लिए आपको क्या करणा और यह जो होता है यह 6th period यहां पे रहता है यह 6th period में यह रहता है और यह जो actinium से मिलता जुलता हुआ 14th element जो discover हुआ इसको actinite बोलते हैं और यह रहते हैं हमारे 7th period तो आपको यह समझ में आ गया है इसको अलग त्यों रखा गया यह question फूसता भी है due to undue expansion of periodic table को रोकने के ठीक है तो अभी देखो इसका मैं यहां पर बता देता हूं तो अभी इसका group number आपको समझ में आ गया कि f log का group number तो fix होगा always यह third group में ही होगा और आप पीरियेड का बात तो period में आप लोग याद रखना कि अगर atomic number 58 से लेके 72 तक है तो यह इसको हम लोग lengthenoid बोलते हैं और वीडियो बनाऊंगा जहां पर मैं आपको यह सुखाऊंगा अभी हम लोग क्या सिख रहें एक टॉनिक कन्फिविशन लिख के group block यह सब डिसाइड करना अभी next वीडियो जो आएगा उसमें आप देखो कि without writing electronic configuration कैसे आप period और group decide कर सकते हो यह मैं आपको सिखाऊंगा तो व block कैसे पता करते है period ग्रूप यह सारा आपको समझ में आ गया चलो दो तिन question practice करते हैं उसके बाद इस वीडियो को end करेंगे जैसे हम चले कुछ element का हम लोग electronic configuration लिखेंगे फिर उसके help से उसका group period और block के सब decide करेंगे जैसे यह potassium है 19 atomic number है इसका electronic configuration क्या होगा 1s2, 2s2, 2p6, 3s and 4s, 1 देखो count करके क्या हो गया यह 19 हो गया तो अभी इसका electronic configuration लिखने के बाद आप देखो मुझे बताओ कि यह कौन से वाले block का element है उसके लिए हम क्या देखेंगे last electron कहां पे गया है इसका मतलब इसका जो block होगा वो block कौन सा हो जाएगा एस हो जाएगा अभी अब लोग यह देखेंगे इसका period क्या है तो period कौन से period में belong करते है उसके लिए maximum number क्या रिखा है वह सिंपल सा maximum number क्या है 4 इसका मतलब इसका अगर हम period का बात करें इसका period क्या हो जाएगा 4 अभी इसका मुझे group decide करना है तो इस इसके लिए मैं देखूंगा block क्या था एस एस ब्लॉक वाले में जितने electron balance cell में होते हैं वही उसका group number है इसके balance cell में कितने electron है वन इसका मतलब इसका जो group number होगा वो क्या हो जाएगा यह हो जाएगा तो यह समझ में आगे आप लोगो potassium का चलो fluorine का कर लेते 9 है बहुत छोट इसका atomic number है 1 is 2 2 is 2 and 2 p 5 यह हो गया 9 अभी इसका block क्या होगा देखू लास्ट वाले electron कहां पे गया पी में गया इसका block क्या होगा पी अभी इसका period क्या होगा maximum number क्या लिखा हुआ है यहां पे 2 इसका period number क्या हो जाएगा 2 और इसका group number अभी पी वाले के लिए मैंने क्या बता है इसमें total electron कितने हैं यहां पे total electron है 7 इसका period number क्या होगा 10 plus 7 इसको क्या लिखेंगे 1 is 2 2s2 2p6 3s2 3p6 इसके बाद क्या आएगा 4s2 और इसके बाद अभी तक कितना fill up होगे हम लोगो 22 fill up करना है यहां पे हो गया 10 और यहां पे हो गया 10 और यहां पे हो गया 10 मतलब अभी 3D क्या है तो आपको यहां पे देखना है कि अभी last electron कहां पे गया डी में गया इसका मतलब इसका जो block number होगा block क्या होगा इसका D block का element है अभी हम लोग next देखेंगे इसका period तो maximum number क्या लिखा हुआ है 4 तो इसका मतलब इसका period number क्या होगा 4 और group number के लिए मैंने क्या बताया था तो group number के लिए आप देखोगे इसका मतलब इसका group number क्या होगा तो I think जो भी मैंने यह बताया यह आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा तो अगर आपको समझ में आया तो यह 3 element यह calcium यह sulfur और यह copper इसका आपको बताना है कि यह कौन से block का है कौन से period में belong करता है कौन से group में belong करता है इससे मुझे यह भी समझ में आएगा कि जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं आपको लोग को समझ में आ रहा है और आप लोग का भी practice हो जाएगा और अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को like करें और हमारे चैनल को subscribe भी कर ले ताकि इसी तरीकी का जो important videos आपको regular basis पे मिलता रहे औ और finally मैं बोलना चाहता हूं thank you